Hello and welcome back to channel guys, मेरा नाम है Ashish Gaikwad और स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज का वीडियो बड़ा ही हेल्पफुल रहने वाला है, खास करके महाराष्ट्र स्टूडेंट्स के लिए या फिर ऐसे स्टूडेंट जो बीएससी नर्सिंग में अप्लाई करना चाह रहे हैं उनके लिए। तो इस वीडियो में मैं कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताऊंगा, क्योंकि अभी जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो 15 जुलाई तक शुरू है। तो 15 जुलाई तक रजिस्ट्रेशन जो प्रोसेस है उसमें मैं आपको अभी अभी तक जो प्रोसेस अभी चल रही है उसमें से कई सारे स्टूडेंट्स के कई सारे डाउट आए हैं, कुछ लोग है उनका ये प्रॉब्लम है डॉक्यूमेंट्स का। तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है जब आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हो, तो ताकि आपको फिर आगे कंफ्यूजन ना हो। एंड that is why ये वीडियो हम बना रहे हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। एंड अगर आपको एडमिशन तक पूरा गाइडेंस चाहिए, जब तक आपका एडमिशन होता है तब तक पूरा गाइडेंस चाहिए, तो आप हमारे साथ काउंसलिंग ज्वाइन कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में पहले लिंक मिलेगी, वहाँ से आप हमारे साथ ज्वाइन करिए। आपको हमारे जब आप ज्वाइन करते हो तो आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे ज्वाइन ऐड किया जाएगा। वहाँ से आ, फिर उसके बाद हम जूम सेशंस लेते हैं जिसमें मैं दो दो तीन तीन घंटा आपके साथ बात करता हूँ, सभी लोगों के साथ आपके क्वेश्चन आंसर्स लेता हूँ, एक एक चीज़ बताता हूँ। आपके प्रेफरेंस लिस्ट में मैं आपको हेल्प करूँगा। एडमिशन तक आपके जो भी छोटे मोटे डाउट्स रहेगी वो ऑडियो कॉल पे, मैसेजेस के थ्रू 24/7 मैं आपके लिए अवेलेबल रहता हूँ। अब मैसेजेस और ऑडियो कॉल में थोड़ा 24/7 नहीं रहेगा, उसमें कुछ टाइम हर एक लोग को देना पड़ता है। तो ये चीज़ है, अगर आपको ज्वाइन करना है विदाउट एनी प्रॉब्लम, आपका एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट करना है तो ज़रूर मेरे साथ ज्वाइन कर सकते हो। तो देखते हैं क्या चीज़ है। सबसे पहली चीज़, जब आप रजिस्ट्रेशन करोगे तो मेक श्योर करिए कि जो आपका पीसीबी का जो भी ग्रुपिंग है, पीसीबी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का जो टोटल एग्रीगेट स्कोर है, अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो 40% होना चाहिए, एंड अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी ओपन से बिलोंग करते हो तो 45% होना चाहिए। अगर आप ये क्राइटेरिया फुलफिल नहीं करते हो तो आपका रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स बोल रहे हैं इनवैलिड आ रहा है, इनवैलिड आ रहा है, तो क्यों नहीं आ रहा है, वो ये रीज़न है। ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। सेकेंड थिंग, अगर आपका जो M H B S C nursing C E T है, यानी कि जो आपका एंट्रेंस है, इतना बड़ा लिखने से बेटर है हम यहाँ पर एंट्रेंस लिखते हैं। एंट्रेंस एग्जाम जो है उसमें अगर आप ओपन कैटेगरी रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो वहाँ पर 40 परसेंटाइल अगर आपका स्कोर है, 40 परसेंटाइल, या फिर अगर आप ओपन कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो वहाँ पर अगर आपका 50 परसेंटाइल स्कोर है तो ही आप आगे जा सकते हो। अगर ये परसेंटाइल स्कोर नहीं है आपका तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हो। थर्ड थिंग, आपके अपलोडिंग के बारे में, जब आप अपलोड कर रहे हो, जब आप आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोड करोगे तो वो सारे डॉक्यूमेंट्स कलर्ड होने चाहिए और स्कैन होने चाहिए। आपको डॉक्यूमेंट्स कलर डॉक्यूमेंट्स चाहिए और उन डॉक्यूमेंट्स को स्कैन करके आपको अपलोड करना है। उसके बाद अगर कोई ऐसा डॉक्यूमेंट है जो आपके पास अवेलेबल नहीं है, कोई डॉक्यूमेंट जो आपके पास अवेलेबल नहीं है, तो उस केस में आप उस डॉक्यूमेंट की रिसिप्ट, उस डॉक्यूमेंट की रिसिप्ट आप ले सकते हो और वो अपलोड कर सकते हो। उसके बाद एक सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट बात, आ, ये मैंने पिछली बार कई सारे स्टूडेंट्स को हेल्प किया था इसमें, आ, वो है कि अगर आपकी कोई मिस्टेक होती है, अगर कोई मिस्टेक होती है, जैसे कि गलती से एसएससी का, फॉर एग्जांपल एसएससी का मार्कशीट पूछा है, वहां पर आपने एचएससी का डाल दिया, तो ये मिस्टेक है। या फिर डोमिसाइल डालना है, वहां पर आपने आ, कुछ और इनकम डाल दिया, तो ये मिस्टेक है। अब इन मिस्टेक्स को करेक्ट करने के लिए एक मेथड होता है, दैट इज अंडरटेकिंग. तो ये आप कर सकते हो ताकि आपका जो भी मिस्टेक है उसको आप रिकवर कर पाओ और जो भी प्रोसेस है आपका अच्छे से हो जाए। अब क्या है ना, अंडरटेकिंग कैसे करें, क्या करें, अगर आपको ये जानना है तो आप हमारे काउंसलिंग में ज्वाइन करिए। वहाँ पर मैं एक्सक्लूसिवली ये कंटेंट्स जो है ना, अंडरटेकिंग वगैरह ये छोटी मोटी चीज़ें मैं वहीं पर स्टूडेंट्स को बोलता हूँ, अदरवाइज यूट्यूब पे नहीं होता है ये चीज़, मैं पहली बार बोल रहा हूँ। तो वो करना पड़ेगा। कैसे करना है अगर आपको जानना है, अगर आपकी मिस्टेक हुई है तो आगे आपको प्रॉब्लम ना आए, इसलिए you can do this undertaking आप करिए एंड जानने के लिए आप हमारे साथ ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप कोई कैटेगरी क्लेम कर रहे हो, अगर आप कोई कैटेगरी क्लेम कर रहे हो और उसके आपके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है, जब आपने डॉक्यूमेंट्स रिसिप्ट वगैरह अपलोड किया या फिर कुछ भी नहीं है, आपने एक कैटेगरी क्लेम की एंड जब फिजिकल वेरिफिकेशन हो रहा है, फिजिकल वेरिफिकेशन के टाइम पे आप जो प्रूफ्स है, फिजिकल वेरिफिकेशन टाइम पे जो प्रूफ्स है वो आप अवेलेबल नहीं कर पाए, तो उस केस में क्या है, दो पॉसिबिलिटीज है। एक तो आपको उस कैटेगरी का एडमिशन नहीं मिलेगा, मतलब आपको ओपन कैटेगरी में आपका सीट जो है, ओपन सीट आपके लिए, आपका जो एडमिशन है वो ओपन सीट में होगा, जिसका मतलब है कि आपको स्कॉलरशिप वगैरह वो जो बेनिफिट्स है नहीं मिलेंगे। Second thing, in very rare cases आपका एडमिशन जो है ना वो कैंसिल होगा, आपका एडमिशन प्रोसेस जो है ना वो कैंसिल होगी। तो ये जो प्रूफ अगर आपके पास नहीं है तो वो आपके पास होने चाहिए, और ये ना हो इसलिए आपको प्रॉपर गाइडेंस की ज़रूरत है। ठीक है, मैं अपने आप को हमारे काउंसलिंग को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जो फैक्ट है वो बता रहा हूँ कि ये छोटी मोटी चीज़ है, इसमें अगर आपको आप अच्छे से फॉलो नहीं करते हो, छोटी मोटी चीज़ है, उसके कारण ऐसा ना हो कि आगे जाके प्रॉब्लम हो एडमिशन प्रोसेस में। तो ये है। आफ्टर दैट ये कैटेगरी का हुआ, फिजिकल वेरिफिकेशन के बारे में हमने बताया। अब जब आप सारा के सारा ये करते हो तो जो वेरिफिकेशन है, वो ऑनलाइन होगा, किसी सेंटर पे वेरिफिकेशन नहीं है। अभी जो वेरिफिकेशन है डॉक्यूमेंट्स का ऑनलाइन, वो ऑनलाइन ही रहेगा। अब फिजिकल वेरिफिकेशन क्या कहाँ रहेगा, क्या करेंगे, कैसे करेंगे, वो आगे मैं बताऊंगा। ये पांच चीज, छह चीजें हैं। सातवीं चीज अगर मैं आपको बताऊं, सेवन थिंग जो आपको याद रखनी है, कैटेगरी के बारे में हमने डिस्कस किया। सेवन थिंग जो है वो कैप राउंड्स के बारे में। जब तक आपका कैप राउंड शुरू नहीं होता है तब तक अगर कोई भी कॉलेज में आप कांटेक्ट करते हो और आप बोलते वहाँ पे कॉलेज आपको कहते हैं कि काउंसलिंग हमारा एडमिशन शुरू हुआ है ये वो, तो वो इंस्टीट्यूशनल राउंड के लिए है, वो इस काउंसलिंग के थ्रू नहीं है जो कि हमारा स्टेट सेल कर रहा है, जो कि कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है, सेंट्रलाइज एडमिशन प्रोसेस जो है उसके थ्रू नहीं हो रहा है। और कैप के लिए क्या है, आपको प्रेफरेंस फील करने पड़ते हैं, प्रेफरेंसेस आपको फील करने पड़ते हैं। वो कैसे करने हैं, तो उसमें आपको कॉलेज कोड्स फिल करने पड़ते हैं, आपको कॉलेजेस के नाम नहीं, कॉलेजेस के कोड आपको फिल करने पड़ते हैं। तो प्रेफरेंसेस मतलब आप जैसे कॉलेजेस दोगे, अगर आपको कुछ पर्टिकुलर मार्क्स है और आपको अच्छा कॉलेज चाहिए तो उसमें कैसे प्रेफरेंस फील करें, अगर आपको आपके पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में जाए उसमें कैसे प्रेफरेंस फील करें, तो ये सब कुछ मैं अपने काउंसलिंग में भी गाइड करता हूँ। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है जब आप रजिस्ट्रेशन करोगे और एडमिशन प्रोसेस में। पहले तो ये क्राइटेरिया है एंट्रेंस एग्जाम का भी, पीसीबी का भी, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करते समय रिसिप्ट डॉक्यूमेंट्स के बारे में ये चीज़ है। अगर कुछ मिस्टेक होती है तो अंडरटेकिंग आपको करना देना पड़ेगा। अगर आप कुछ कैटेगरी क्लेम करते हो वो प्रूफ्स आपके पास नहीं है तो आपका सीट ओपन में चला जाएगा, नहीं तो आपका एडमिशन भी कैंसिल हो सकता है। वेरिफिकेशन जो है वो अभी ऑनलाइन है, फिजिकल वेरिफिकेशन भी आगे होगा, कहाँ पर होगा, कैसे होगा वो आगे मैं बताऊंगा। उसके बाद जो कैप राउंड है वो एडमिशन जो प्रोसेस है वो प्रेफरेंस के थ्रू ही होगी। प्रेफरेंस जो आप देते हो जिसमें कॉलेज कोर्स आपको देना है उसके थ्रू ही आपकी एडमिशन प्रोसेस जो है वो आगे बढ़ेगी। सो ये चीज़ है जो आपको याद रखना है। ये कुछ नियम बोलो, गाइडलाइंस है, जो आप रूल्स बोलो, जो कि आपको याद रखने हैं। इसमें छोटी मोटी यहाँ वहाँ हो जाए तो I don't know क्या हो सकता है, मेजोरिटी प्रॉब्लम आपको आ सकता है, छोटा मोटा काफ़ी कुछ हो सकता है, ठीक है। काफ़ी कुछ मतलब ये नहीं कि आ, मतलब आपके आपके ऊपर केस वगैरह ये हो जाए, ऐसा कुछ नहीं, बट एडमिशन प्रोसेस में आपको प्रॉब्लम आ सकता है। बस यही चीज़ मैं आपको वीडियो के थ्रू बताना चाहता था। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें। अगेन एक बार फिर से मैं आपको बोलूँगा, ये छोटी मोटी चीज़ें हैं ना, ये देखने के लिए, पढ़ने के लिए बोर्ड से आ, या फिर आ, आगे ऐसे देखने के लिए बहुत ईजी लगती है। इवन जब आप फॉर्म फिल करने साइबर कैफे जाते हो, अभी हमारे जो 90 प्लस स्टूडेंट्स है, 90 से ज़्यादा स्टूडेंट्स हमारे साथ काउंसलिंग में है, तो एक एक स्टूडेंट के कॉल आते हैं कि कैफे पे गए हैं सर ये नहीं है, वहाँ गए हैं सर वो नहीं है। अब इसमें कई सारी चीज़ें हैं कि माइनॉरिटी में क्या करे, एफिडेविट कैसे बनाए।
कई सारे क्वेश्चंस होते हैं। आ, फिर उसके बाद ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है, मेरे पास ये नहीं तो उसका ऑप्शन क्या है, मेरा ये नहीं हो रहा है, ओपन में नहीं हो रहा है तो मैं अप्लाई, ये छोटी मोटी जो क्वेश्चन और क्यूरीज होती है ना, ये आपको आइदर कैफ़े वाले भी नहीं सॉल्व करके देंगे या फिर कहीं और यूट्यूब पे भी उसके बारे में वीडियोस नहीं मिलेगा। तो हम ये अपने जो काउंसलिंग सर्विसेज है वहाँ पर इस ये छोटे मोटे सारे डाउट्स का, क्यूरीज का गाइडेंस देते हैं और आपको ऑप्शंस प्रोवाइड करते हैं कि क्या हो सकता है कैसे नहीं। और सबसे इंपॉर्टेंट प्रेफरेंस कॉलेज, जब आप कॉलेज प्रेफरेंसेस डालते हो ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है एडमिशन के लिए। तो उसके बेसिस पर, आपके मार्क्स के बेसिस पर, सीट मैट्रिक्स के बेसिस पर और छोटे छोटे टर्म्स है जो शायद कुछ लोगों को ही समझ में आते हैं, तो सिंपल लैंग्वेज में हम जूम सेशंस में, जूम मीटिंग्स में सब कुछ बताते हैं ताकि आपका जो एडमिशन प्रोसेस है वो सही हो। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पहले लिंक है, वहाँ से वहाँ पर क्लिक करें, क्या वेट कर रहे हो। अगर विदाउट एनी प्रॉब्लम मक्खन जैसे आपके एडमिशन प्रोसीजर आप चाहते हो कि हो जाए तो हमारे साथ ज्वाइन करिए, अगर नहीं करते हो तो फिर आपको मतलब जो होगा वो आ, आपको देखने को मिलेगा, स्ट्रगल थोड़ा ज़रूर होगा। So that's it in today's video. इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया, आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आपके जो भी कुछ डाउट हो गए तो मैं ट्राई करूँगा पहले आधा घंटे में जो रेलिवेंट कमेंट्स है उनको रिप, मैं रिप्लाई करूँगा। रिपीटेड कमेंट्स पे शायद मैं रिप्लाई ना करूँ, बट रेलिवेंट कमेंट जो है उन पे मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगा। और आप शेयर करिए और हमारे चैनल पे आप सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं किसी और अच्छे वीडियो में, तब तक के लिए शालोम, शांति और सलाम। Bye bye.